प्रमात्माबंदी छोड़ कहते हैं वैं बगती क्रया करो गणी गणी और ये समय ये दाव फिर नहीं लगेगा अधनिय ग्रीब्दा साइब जी गाउं शुड़ाने जिला जज़दिर वाले ने अपनी प्रमात्मा की महीमा कलम तोड बोली है लिखाई है तो वो क्या कहते हैं प्रमात्मा की महीमा बताई है मन तू चलरे सुख के सागर जा सब्द सिंधूरत नगर सुख सागर किसे कहते हैं संखों लहर मेहर की उपजें कहर नहीं जा कोई संखों लहर मेहर की उपजें कहर नहीं जा कोई दास गरीब अचल अवी नासी सुख का सागर सोही मन तू सुख के सागर बसरे बाई और ना ऐसा यसरे कि जा संखों लहर मेहर की उपजें अपने आत्मों अब हम पांस ततों से बने हुए पूतले में रहते हैं इसमें कभी बीपी हाई कभी लो कभी कोई काम कभी करहोद कोई लालत दुखी कर रहा होता है हम सेड रहे हैं इसके अंदर अपने करम बिगाड रहे हैं अन्मेलना वही है जो लिख रखिया आपके प्रहरब में आपकी किस्मत में इसे अधिक नहीं मिलेगा इसे नियोन भी नहीं रहेगा कम भी नहीं रहेगा लेकिन ये बात हमसे कोसों दूर होगी हमें कोई ये दर्ड करने वाला नहीं रहा अब तो घर में भी ना रहे हैं सबने माया जोरन की ट्रेनिंग ले रखिये पहले कम से कम मात पिता दा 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 दी कोई गल्ती करता बालक नहीं कहा करते ना भाई ये काम ना करिये बगवान रुष्ट हो जाएगा अब बगवान आनी तो बात तैना चलती गर में क्यों सब थोड़े बहुत दो पैसे होगे सिक्सित होगे कोई रोजगार करता है सांज ने गुटी लागे कोई किता पड़या है कोई किता पड़या ना बच्चों के साथ कोई लिंक रहा तो इस परकार ही हमारी सारी ने चिक्ता का भी नास हो गया तो क्या बताते हैं आप दास के साथ तो बहुत बार बीती है कुछ पिछले संसकार थे मानिके चरणम रहा होगा दास तो कई बार जब अकेला होता हो एक आद बार ऐसी हिलोर उठती हंदर से चाए किसी ने हमें कितना ही सता रख्या हो कितना दुख दे रख्या हो चाए कुछ पैसे भी मार रख्या हो चाए कभी गाली गलोच भी कर रख्या हो उसकी परती भी दोस नहीं रहता वो भी अपना सा दिखाई देता है वो रहती है कुछ थोड़े समय के लिए वो जो लहर सी उठती है कुछ देर तक रहती है उसमें कोशिस भी नोकरान उसके परती दवेस पैदा हो नहीं होता और उस लहर के जाने के बाद उस तरंग के जाने के बाद फिर वो एक ख़ड़ा ब्रया होता है उसने ऐसा क्यों बहुला उसने ऐसा क्यों कह दिया अब ये करूँगा वो करूँगा फला ना करूँगा तो जो मिहर की लहर थी वो थी जिसमें किसी के परती दोस दवेश नहीं आ रहा था और कहर की लेर वो शुरू होगी जब आम रहती है हमारे अंदर तो इसके भी से मताता है क्यों सत लोग के अंदर गृबदा साइब जी कह रहे हैं संखों लहर मेहर की उपजे और कहर नहीं जहा कोई कोई दुखे नहीं अपने अत्मों आप यहां आए हुए हो सतलोक आसन बरवाला जिलाई सारा जियाना चाहे कोई चार दिन से आ रहा है कोई दस दिन से कोई दो दिन से अब यहां क्या दिक्कत आप को मुझान बुझ कर अपने सब हाववस कोई प्रोब्लम पैदा करो वा दूसरी बात है किसे के साथ खसो तू यहां को बैठ का मैं बैठ हूँगा या दर्ती सारी एक जैसी है एक जैसे मैट बिछ रहे है की तदर बिछाओ और रेट जाओ बना बना खाना मिले परमातमाना अपने बच्चों के लिए दूद की नदीबा रेखी और यहां पर सारे सदावर्द खोल रेख्या चाह की केटली बरकेद रेख्या अडाओ गिलास रुपी वो गटगट की तवेट के तो यहां आपने यहां क्या दुख है क्या दवेश है किसके साथ तो वहां सत लोग की यह मेन्नी रिहर्सल है वो वाला सुख तो यहां सुपन में भी नहीं है लेकिन उसकी रिहर्सल है तो जब आप वहां जाओगे बहुत बड़ाग से तराफ क्या अपना इंडिविज्वल है जैसे यहां पर तेक का सुभाव है बड़ी कोठी हो और गेलान हो उसमे तलाब बना हुआ हो कई फुआरे चल रहे हो बाग बगीचे हो और अंगूरों की बेल लगी हो कभी गुमते गुमते खाले वाट सेर से पटा करें कभी तलाब मना ले बैठके गपे मारें किता बैठ तो यह यहां का किया हुआ तुम्हें वहां मिलेगा अब आज स्टूडेंट है मनुस जीवन पराणी और जो स्टूडेंट यहां की यह कर रहा यहां की संपत्ती जोर्डन में लगया वो इदार्ची नहीं है वो भगत नहीं है हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन को दबाए अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद